नमस्ते जी सभी को, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही अच्छा मीठी recipe. देख सकते हैं आप इसका, मैं इसको सर्व कर रही हूँ। इसका टेक्सचर आपको कैसा लग रहा है? देखने में ही लग रही है ना बिल्कुल लाजवाब सी। और ये वाकई में ही बहुत testi recipe है। इसे खा के आप बाकी सब मीठे भूल जाएंगे और केवल इसी इसी को बनाएंगे। ये बहुत ज़्यादा ज़्यादा टेस्टी बनी थी, हमने जब बनाई थी। और आप भी इसे एक बार तो ज़रूर ट्राई करें। मैं ये नहीं कह रही कि भाई मेरी वीडियो आप देखो ये वो, लेकिन अगर आपको पसंद आती है तो ट्राई ज़रूर करें। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है एक ये सेवई का पैकेट। सेवई जो आती हैं मार्केट में मिल जाएंगी आपको सेवई, ये बारीक वाली सेवई है। तो इन्हें ना थोड़ा तोड़ तोड़ के लेना है। तो मैं इन्हें जब पैकेट में से निकाल रही हूँ तभी थोड़ा थोड़ा सा तोड़ रही हूँ, क्योंकि फिर बाहर निकालूंगी तो बिखर जाएंगी, बहुत बारीक होती हैं ये। तो ऐसा आप इनको थोड़ा थोड़ा सा तोड़ के और ले लें। मैंने एक पैकेट लिया है, आप अगर कम बनाना चाहते हैं तो आधा पैकेट भी ले सकते हैं, जैसा आपको मतलब रिक्वायरमेंट हो उस हिसाब से आप ले सकते हैं। तो अब यह मैं इनको और थोड़ा सा हाथ से ऐसा क्रंच सा कर लूँगी, जिससे इसके पीस थोड़े और छोटे छोटे हो जाएं। और ये सेवई में इसका टेक्सचर आता है। आप कहेंगे कि ये तोड़ रही हो तो जमे ले सकती हो, <laughs> नहीं। अब मैंने दो चम्मच घी लिया है और ये इस वाली चम्मच से लिया मैंने दो चम्मच घी। तो ये दो चम्मच घी मैंने कढ़ाई में डाल के गरम कर कर रही हूँ इसको, और इसमें मैं डाल दूँगी अब Sevaiyan. तो ये Sevaiyan मुझे इस घी में भूननी है अच्छे से, थोड़ा इनका ब्राउन सा कलर हो जाए, जब इसमें मतलब पता लग जाता है, खुशबू आने लगती है हल्की हल्की सी। और इनको ना कंटिन्यू चलाना है, क्योंकि ये बहुत बारीक होती हैं। अगर आप ऐसे छोड़ देंगे इनको थोड़ी देर के लिए भी तो जो नीचे Sevaiyan होंगी वो जल जाएंगी और जो ऊपर होंगी वो कच्ची रह जाएंगी। तो इसलिए आप इसको कंटिन्यू चलाते रहें, तब आप इसको इस तरह फ्राई कर सकते। फ्राई क्या, थोड़ा सा भूनना है बस, कलर चेंज करना है हल्का सा, और कच्चा सा ना रहे, क्योंकि ये भी मैदा या किसी चीज़ की तो बनी होती हैं। तो बस वो कच्चापन इनका निकल जाए, इतना हमें इन्हें भूनना है। और देखो कलर इनका चेंज हो गया है काफ़ी हद तक, लेकिन देखते हैं कितना देर और भूनना है। एक आध मिनट और लगेगी, अच्छी होगी। देखो कितनी अच्छी ब्राउन सी हो गई है, बस हमें इतना ही भूनना है इन्हें, ठीक है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ ये आधा कप पिसी हुई चीनी, आप बूरा भी डाल सकते हैं। और ये सौ ग्राम डाल रही हूँ मैं इसमें मावा। मावा थोड़ा टाइट हो रखा था, बाहर से मंगाया था, तो वो मैंने कद्दूकस कर लिया है। तो कद्दूकस करके चीनी पिसी हुई आधा कप और सौ ग्राम मावा मैंने इसमें डाल दिया है।
और इसको अच्छे से ऐसे हल्के हाथ से चलाते हुए जब तक ये आपस में मिक्स नहीं हो जाती तीनों चीज़, सेवई, मावा और चीनी, तब तक हम इसे ऐसे ही हल्के हाथ से चलाते रहेंगे। और इसमें मुश्किल से तीन से चार मिनट लगेंगे आपको, क्योंकि गर्म है सेवैयाँ और मावा हल्का सा पिघल जाएगा और चीनी भी पिघल जाएगी, तो सेवैयाँ उसको एडजस्ट कर लेंगी। देखो ये सेवैयाँ और मावा चीनी सब मिक्स हो गए हैं। अब हम इसको उतार के एक साइड रख देंगे। ये जो हम मीठा बना रहे हैं उसका एक पार्ट तैयार हो गया है। अब इसको रख देंगे हम साइड में कढ़ाई को और सेकंड पार्ट की तैयारी कर लेते हैं। तो ये मैंने साइड में रख दिए। अब मैंने ये आधी किलो दूध लिया है, इसको बॉईल होने के लिए रख देंगे। इसमें चीनी हमें नहीं डालनी है। और ये थोड़े से दूध में मैं दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर घोल लूँगी। देखो दूध में बॉईल आ गया है। अब कस्टर्ड पाउडर इसमें डाल दूँगी और कंटिन्यू चलाते रहेंगे इसको ताकि नीचे लगे ना। देखो कितना अच्छा गाढ़ा सा दूध हो गया है और इसमें भी बॉईल आ जाएगा। देखो बॉईल आ गया। अब ये कंडेंस मिल्क आता है, जो मिल्क मेड भी बोलते हैं हम इसे, किसी भी किराना के स्टोर पर आपको मिल जाएगा। ये 400 सौ एम जी का डब्बा है। तो इसमें से हमें आधा डालना है, पूरा नहीं डालना। तो इसमें हमने चीनी नहीं डालनी नहीं थी, तो ये कंडेंस मिल्क जो हम डाल रहे हैं इसमें मिल्क मेड, इससे इसमें मिठास आ जाएगी। हल्की मिठास ही हमें चाहिए और कुछ थोड़ा सा चीनी हमने उसमें सेवइयों में भी डाल दिया है। तो अब हम इसको गैस को बंद करके इसको ठंडा कर लेंगे। ठंडा इतना जितना मतलब हम हाथ से सह पाएँ, इतना ठंडा करना है हमें। तब तक ये ठंडा हो रहा है और सेवइयाँ भी ठंडी हो रही है। तो मैंने ड्राई फ्रूट काट लिए थोड़े से। और ये एक मैंने कांच का चकोर बोल लिया है सेट करने के लिए इस डेजर्ट को। तो आप इस तरह इसमें से मैं आधी सेवइयाँ इसमें डाल दूँगी और ऐसे चमचे की मदद से इन्हें नीचे सेट कर लूँगी, मतलब अच्छे से बिछा के बिल्कुल दबा दबा के सेट कर लूँगी ताकि ये एकदम से कस्टर्ड में घुमे घुले ना। और आप इस तरह गिलास लेके गिलास से भी इनको अच्छे से दबा दें तो नीचे ये पूरी सेट हो जाएंगी। एक लेयर मतलब एक लेयर इसकी बन जाएगी सेवइयों की। तो देखो एक पतली सी लेयर बन गई है। इसके ऊपर हमने जो अभी कस्टर्ड बना के रखा है हमें वो कस्टर्ड डालना है। तो देखो ये इस तरह आप सेवइयों के ऊपर एक मोटी लेयर कस्टर्ड की लगा दें इस तरह। ये चारों तो देखो कस्टर्ड की एक लेयर लगी, नीचे सेवइयां है, ऊपर कस्टर्ड है। अब फिर हमने जो बची हुई सेवइयां थी उनकी पतली पतली सी एक लेयर इसके ऊपर भी लगाएंगे। और आपको ये लग रहा होगा कि ये कस्टर्ड में डूब जाएंगे, नहीं डूबती नहीं है, क्योंकि कस्टर्ड नीचे भी सेवइयां हैं, बीच में कस्टर्ड है, तो इनका ना ये एडजस्ट कर लेंगे अपने आप को एक दूसरे में। देखो मैंने चारों तरफ फैला दिया है। अब जो कटे हुए बादाम थे वो मैं इसके ऊपर लगा दूंगी और आप काजू या पिस्ता जो भी आप लगाना चाहें वो लगा सकते हैं। मैंने केवल बादाम लगाए हैं।
वो आपकी पसंद है कि आप किस तरह खाना चाहते हैं। अब इसे तीन से चार घंटे के लिए हम फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए, तो ये पूरे अच्छे से सेट हो जाएगा। ठीक है, तीन से चार घंटे के लिए हमें इसे फ्रिज में, फ्रीजर में नहीं रखना है, फ्रिज में रखना है केवल। आप चाहे तो बाहर रख लें, आपकी इच्छा है, सेट ये बाहर भी हो जाएगा, लेकिन फ्रिज में रख देंगे तो थोड़ा ठंडा हो गया और अच्छा लगेगा खाने में। देखो तीन से चार घंटे हो गए हैं, अभी मैंने ये निकाला है फ्रिज में से, देखो ये काफ़ी टाइट हो गया है। और अभी मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ कि इसका मतलब जब हम इसको काटेंगे तो ये इसका कैसा टेक्सचर रहेगा, तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ। और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी, मतलब जब अब तक मैंने जितने भी स्वीट डिश बनाई है ये सबसे ज़्यादा टेस्टी डिश बनी है। अब मुझे ऐसा लग रहा है इसे मैं अब मतलब जब भी कुछ अच्छा होगा तब बनाया करूँगी। घर में कुछ ऐसा हो कि मीठा खाने का मन है तो ये बनाओ, काफ़ी जल्दी बन जाता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। देखो मैंने कट करके ये देखो ये निकाल लिया है, देखो नीचे तक बिल्कुल निकल के आ गया, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। और सेवइयों का क्रंचीपन और कस्टर्ड का सॉफ्ट, इतना बेस्ट कॉम्बिनेशन था ना इन दोनों का, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये बना था। आप एक बार ट्राई ज़रूर करें अगर आपको recipe पसंद आती है तो। और अगर मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट कर, करके बताएं आपको कैसी लगी। और अगर mere channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो channel को सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ फिर अपनी किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को नमस्ते। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Bye bye.